अब इस video में हम बिल्कुल आसान तरीके से इस तरीके के प्रश्न का कैसे हल करें। वृत्त के एक चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण 45 डिग्री है। यदि चाप की लंबाई पाँच पाई सेंटीमीटर है तो चाप द्वारा बने लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हल में हम क्या लिखेंगे, सर्वप्रथम दिया है, क्या दिया है, चाप की लंबाई, और इसके साथ चाप की लंबाई का फॉर्मूला भी लगा देंगे। क्या होता है चाप की लंबाई का फॉर्मूला आपका, ये होता है पाई आर थीटा बटे एक सौ अस्सी बराबर कितना दे रखा है, पाँच पाई सेंटीमीटर दे रखा है। तथा यहाँ पर अब इसको आगे और कैलकुलेशन करना शुरू कर देते हैं यहीं से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पाई से पाई, दोनों साइड पाई है, पाई से पाई कैंसिल हो गया, तो यहाँ थीटा की जगह मान रख देते हैं कितना, पैंतालीस डिग्री दे रखा है, ये मान रख दिया, बट्टे कितना है एक सौ अस्सी बराबर कितना आ गया, पाँच आ गया। यहाँ लिख देंगे चूँकि थीटा बराबर आपका पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। इसमें दो चार लाइनें शुरुआत में एक्स्ट्रा भी लिख सकते हैं और चाहे तो आपका ऐसे डायरेक्ट भी हल किया जा सकता है क्योंकि ये दो नंबर का question है। तो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, पैंतालीस से ये कितनी बार करता है आपका, चार बार, तो आर बराबर क्या मिल गया, चार को उस तरफ भेजेंगे तो यहाँ किस में है, भाग में, दूसरी तरफ आकर गुणा में आ जाएगा, कितना बीस आ गया, ये सेंटीमीटर में, ये भी किस में आ गया, सेंटीमीटर में। तो हमें क्या मिल गया है यहाँ से, जो यहाँ मिसिंग था कौन, आर, त्रिज्या मिल गया है, ठीक है। अब हमें क्या, तो लघु, तो चाप द्वारा बने लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अब हम जानते हैं त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या रहता है, एक बटे दो गुणा चाप की लंबाई, ठीक है, गुणा आपका त्रिज्या। देखिए फॉर्मूले आपके सारे याद होने चाहिए, ठीक है, फॉर्मूले याद नहीं है तो फिर आपका गड़बड़ होगा। चाप की लंबाई कितनी दे रखी है, पाँच पाई, यानी पाई की जगह बाईस बटा सात, और त्रिज्या आपकी बीस आई है, अभी आई है, अभी हमने ज्ञात किया है। दो से ये कितनी बार, दस बार कैंसिल हो गया, पाँच गुणा बाईस कितना आ गया, एक सौ दस गुणा दस ग्यारह सौ बट्टे सात, और ये किस में आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में क्षेत्रफल आता है। यही आपका यहाँ पर उत्तर है।
ओके, अब चाहते हैं तो हम सात का भाग दे सकते हैं, तो सात का भाग दिया, भाग गया एक बार, उसके बाद सात पंजा पैंतीस, ठीक है, और फिर आपका सातों साथी उनपचास, और उसके बाद पॉइंट, ऐसे भी कैलकुलेशन किया जा सकता है, या फिर आपका भाग गया एक बार, फिर गया चार बार, और ये आपका कुछ कैलकुलेशन बैठेगा, ठीक है। ओके, आसान है। या पाई का मान हम डायरेक्ट तीन पॉइंट एक चार रखकर भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, वो भी आसान रहेगा।